तो बंदरा तारीक से शुरू हुए करनाटक के नाटक का अब अंत हो चुका है आखिरकार ये दुरप्पा के सीफे के तौर पर हुआ है इन पांच दिनों में क्या रहा पूरा सियासी घटना करब देखे इस रेपॉर्ट में कि कैसे पल-पल बदला ये समीकरण इस तरह पांच दिनों तक चले करनाटक के नाटक का अंत हो गया ये दुरप्पा ने विधान सभा में टेस्ट से एन पहले इस्तीफा देना ज्यादा बहतर समझा दरसल पांच दिनों तक पूरे देश की नजर करनाटक के सियासी घटना करम पट्टिकी थी कि क्या किसी भी द पंद्रा माई को चुनाव नतीजे आने के बाद से 19 माई को यदुरप्पा के स्तीफे के साथ खत्म हुए नाटक का घटना करम पंद्रा माई को जैसे ही ये साफ हो गया कि करनाटक की जनता ने किसी भी दल को सपश्ट बहुमत नहीं दिया है जोड तोड की सियासत चुरू हो गई बीजेपी का दावा था कि वो सबसे ज्यादा सीटे जीती है लेहाजा सरकार बनाने का उससे पहले नियोता मिले लेकिन इधर कॉंग्रेस ने एलान कर दिया कि वो जेडियस के कुमारा स्वामी के नेतरत में सरकार बनाने के लिए गढ़ जोड के लिए तयार है लेकिन कॉंग्रेस जेडियस के गढ़ जोड की टकर में बीजेपी ने दावा किया कि ये गढ़ बंदन अनैतिक है दूसरी ओर दूसरे दिन यानी सोला मई को दिन भर सियासी जोड दोड चलती रही कॉंग्रेस ने विधायकों के लिए कमरे बुक करवाए दूसरी ओर यदुरप्पा को बीजेपी विधायक दल का नेता चुन लिया गया इधर यदुरप्पा ने एलान किया कि कल वो शपत लेंगे यदुरप्पा राजपाल से मिलने राजभवन गए तो जेडियस के सभी विधायक भी राजभवन पहुच गए लेकिन राजपाल ने बीजेपी को सरकार बनाने का न्योता दे दिया साथी पंदरा दिन में पहुमत साबित करने का मौका भी दिया लेकिन कॉंग्रिस जेडियस को ये नागवार गुज़रा और उन्होंने राजपाल के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोट का दरवाज़ा खटखटाया 16 मई की रात और 17 मई की सुबह साले 3 बज़े तक सुप्रीम कोट की 3 जजों की बेंच ने करनाटक के मामलें पे सुनवाई की राजपाल के फैसले के खिलाफ कॉंग्रिस रात में सुप्रीम कोट पहुँची थी लेकिन सुबह होते होते कोट ने फैसला सुनाया कि वो राजपाल के फैसले पर रोक नहीं लगाएगी कॉंग्रिस ने यदरपा की शपत ग्रहन पर रोक लगाने की मांग की थी कोट की ये एतिहासिक कारवाई थी बीजेपी को यकीन था कि वो 104 के अपने विधायकों के आकड़े के सहारे बहुमत की वैतरनी पार कर लेगी लिहाज़ा यदरपा ने राजपवन में करनाटक के मुख्यमंत्री पत के लिए शपत ग्रहन किया यदरपा ने शपत लेते ही किसानों की कर्ज माफी का एलान किया लेकिन करनाटक के नाटक का अंध अभी बाकी था सुप्रीम कोट ने यदरपा को सरकार बनाने के राजपाल के नियोते के फैसले पर रोक नहीं लगाई लेकिन बहूमत साबित करने के 15 दिनों की यदरपा को मिली मोहलत को 55 गंटों में सिंप्ता दिया कोट ने कहा कि शनीवार शाम 4 बज़े तक यदरपा को सदन में बहूमत साबित करना होगा साथी सुप्रीम कोट ने कहा कि आज ही प्रोटेम स्पीकर का चुनाव किया जाए कोट ने कहा कि राज़िपाल किसे बोलाएं इस पर दस हफते बाद सुनवाई होगी चार दिनों के सियासी नाटक के बाद आखिरकार वो घड़ी आई जब करनाटक विदान सभा में यदरप्पा को बहुमत साबित करने की अगनी परीक्षा से गुजरना था इससे पहले प्रोटेम स्पीकर को लेकर सुप्रीम कोट में सुनवाई हुई कोट ने कहा कि प्रोटिम स्पीकर पर सुनवाई हुई तो फ्लोर टेस्ट में देरी होगी इस पर कॉंग्रस ने यू टर्न ले लिया लहाजा सुबह 11 बजे करनाटक विधानसभा का सत्र शुरू हुआ सबसे पहले नए विधायकों को शबत दिलाए गई और फिर 4 बजे निर्धारत वक्त के मताबिक फ्लोर टेस्ट होना था लेकिन उसके पहले ही बेज़ेपी नेतरत में संकेत दिया कि यदरपा को अगर लगता है कि बहुमत का आकड़ा वो नहीं जुटा पाएंगे तो फ्लोर टेस्ट से पहले ही स्तीवा दे दे और यदरपा ने यही किया सदन में भावुख भाशन दिया और फ्लोर टेस्ट से पहले मुख्यमंत्री पत से इस्तीवा दे दिया पैंगलूरू से अनुराग शा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट जी मीडिया तो करनाटक में जो कुछ भी हुआ है उससे बीजेपी और कॉंग्रेस दोनों को ही फायदा हुआ है जी हाँ साव सुत्री राजनीती का बीजेपी का दावा जो है वो मजबूत हुआ है तो वहीं कॉंग्रेस को जनादेश खिलाफ होने के बावजूत सरकार बनाने का मौका मिल गया है बीजेपी को करनाटक में यद्रपा की शहादत बनाने का मौका मिल गया है तो वहीं कॉंग्रेस ने बीजेपी को उसके ही दाव से चित करके भी दिखा दिया है बीजेपी पर लोगतंच से खिलवार का कॉंग्रेस का आरोब जो है वो कमजोर हुआ है तो वहीं कॉंग्रेस को फायदा सबसे बड़ा जो हुआ वो यह हुआ कि राहूल गांदी के अधाक्षता में पहली बार कोई राज सरकार बनी है देखिए रिपोर्ट करनाटक की शहादत 2019 का विजएपाद कॉंग्रेस जेडियस की शपत महागट बंदन का मंच करनाटक का मिजास बदलेगा देश का मोड़ करनाटक की बाजीगरी 2019 में बनाएगी किंग करनाटक के किले पर कॉंग्रेस और जेडियस ने बाजी मार ली और 2014 के बाद ये पहली बार हुआ कि बीजेपी के हाद से सब ताफे सल गए करनाटक में अब कॉंग्रेस जेडियस को इंतजार है बदवार का कॉंग्रेस के पास जेडियस के समर्थन के साथ 116 लाविधायक है और राजी में बहुमत के लिए ज़रूरी संख्या 112 है कॉंग्रेस को बहुमत साबित करने के लिए 15 दिन का वक दिया गया है कॉंग्रेस जेडियस कि अब बचल दो लिए बाजस्टी इस को अब हैं धुगेसंटेश के लिए्ट अट ड़ा जंधियस कोई उरू इंबाश्य सैज्च चिज हेल करनाटक का खत्म हुआ लेकिन अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहा विपाक्ष पूरे देश में जश्न मना रहा है मोधी को रोकनी में लगा हर विपाक्षी दर अपनी जीट से ज्यादा इस बात से खुश है कि करनाटक में बीजेपी के हाथ से सत्ता निकल गए चिंता अब सभी पार्टी को 2019 की करनी है जो अब बहुत दूर नहीं है और करनाटक ने विपाक्ष को जिस तरह संजीवनी दी है अपनी जीट के सहारे कॉंग्रेस अब ये थाबित करने में लगी कि मोदी मैजिक कमजोर होने लगा है और विपाक्ष के पास मोदी की लहर रूपनी का फॉर्मला मिल गया है बैंगलूरू से जैपाल शर्मा और प्रसाद भोसेकर के साथ ब्यूर रिपोर्ट जी मीडिया तेली तो आखिरकार करनाटक के नाटक का जो है वो तो अंत हो गया फाइदा कॉंग्रेस को भी हुआ और बीजेपी को भी हुआ लेकिन 2019 प्यासल फाइदा केसे होगा ये तो खेरपात बताएगा